हेलो नमस्कार सश्रकाल दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग वॉलिवुड की चटपटी मसालेदार सी खबरों में आपका स्वागत है अली अजगर ने कहा कि शो छोड़ने के बाद से वो कपिल शर्मा से बात नहीं कर पाए मैंने उनके कॉल मिस किये और उन्होंने मेरे जी हाँ आपको बता दे कि एक्टर कॉमेडियन अली अजगर ने एक नए इंटर्व्यू में कपिल शर्मा के साथ अपनी इक्वेशन के बारे में बात की बता दे कि अली ने साल 2017 में कपिल के लोग प्रिय कॉमेडी शो दे कपिल शर्मा शो को छोड़ दिया और क्रियेटिव डिफ्रेंसेस को इसका कारण बताया शो से बाहर निकलने के बाद भी अली ने कहा कि वह आगे वढ़ गए है क्योंकि तब से कोई कम्यूनिकेशन नहीं हुई है अली दे कपिल शर्मा शो का एक लोग प्रिय हिस्स्ता थे शो में वे नानी और दादी के रूप में दिखाई दिये उन्हों ने उस समय शो छोड़ दिया जब कपिल ने सुनिल ग्रोवर के साथ अपने जगड़े की खबर सामने लाई अली के मताबिक उन्हों ने अपने किरदार का दायरा न देख पाने पर शो छोड़ दिया बता दे कपिल शर्मा के साथ अपने बंधन की बारे में पूछी जाने पर अली ने कहा कई बार मैं उनका कॉल मिस करता था और वह मेरी कॉल मिस करते थे हमारे बीच कोई लड़ाई या घुसा नहीं है मैं दोबाराद कपल शर्मा शो का हिस्सा बनने को लेकर सक्त नहीं हूँ उन्होंने कहा कि वे सोशल गैदरिंग्स में भी कॉमेडी शो के बाद कभी नहीं मिले क्योंकि अली को पार्टी करना पसंद नहीं है शो से बाहर निकलने के बाद अली ने कहा कि उन्होंने अपने आसपास चल रही कई रिपोर्ट्स के बीच चुप्पी बनाये रखने का फैसला किया पूरी सिच्वेशन में मेरा मुद्धा दबा हुआ था और मुझे कभी भी शो छोड़ने का सही कारण बताने का मौका नहीं मिला साथ ही अली ने ये भी कहा कि यह उन्हें परिशान करता है जब लोग एक बहुमुकी अभिनेता के रूप में उनके काम को नजर अंदास कर देते हैं और केवल उनके क्रॉस ट्रेसिंग पात्रों को याद करते हैं जैसे की कामेरी नाइट से एक उन्होंने कहा अब मेरे वो सभी क्रॉस ट्रेसिंग किरदार लोगों की जहन में है तो ये मुझे थोड़ा परिशान करता है, ये मेरी गलती है, कैसे? उन्होंने कॉमेरी भूमिकाओं में टाइप कास्ट होने की बात कही, अली को लगता है कि उनकी लाइन में आए एक या दो प्रोजेक्ट हैं जो दर्शकों के नजरीये को बदल सकते हैं, वह वर्तमान में कल में जरूर बताईएगा दोस्तों कर दोस्तों